हेलो बच्चों, welcome in class of physics. मैं GK Srivastava, physics teacher, Horizon Academy, East Delhi, Yamuna Vihar. अब तक मैंने आपको Lens के बारे में पढ़ाया था। Lens का एक हिस्सा मैंने आपको पढ़ा दिया था, Lens मेकर फार्मूला, और उससे बेस्ड कुछ आपको एप्लीकेशंस क्वेश्चन भी करवाए गए थे। सर Lens मेकर फॉर्मूले पे ही या Lens फॉर्मूले पे ही बेस्ड कुछ और भी क्वेश्चंस होते हैं, आइए हम वो डिस्कस करते हैं। जैसे सबसे पहले Newton's displacement formula for a lens. Newton's displacement formula for a lens. Sir Newton's displacement formula होता क्या है, इसमें आपका एक ऑप्टिकल बेंच होता है। This is optical bench. यहां लिखा गया जीरो सेंटीमीटर, यहां लिखा गया हंड्रेड सेंटीमीटर। यस, ऑप्टिकल बेंच की लंबाई सौ सेंटीमीटर होती है। सर क्या किया गया, यहां पर रखा गया object needle. This is object needle. चलो जी लिख दिया मैंने, ये आपका ऑब्जेक्ट है। और यहां पे मैंने रख दिया स्क्रीन। दिस इज स्क्रीन, जहां पे आपका इमेज बनेगा, करेक्ट। ऑप्टिकल बेंच पे मैंने ऑब्जेक्ट को और स्क्रीन को फिक्स कर दिया, ये अपनी पोजीशन से आगे पीछे नहीं होंगे, मतलब ये ऑप्टिकल बेंच पे अपनी पोजीशन को फिक्स रखेंगे। उसके बाद उसके बाद हम क्या करेंगे, चलिए हम एक Lens लेते हैं, बाई कन्वेक्स Lens. सब जब मैंने Lens को यहां पे रखा, बाई कन्वेक्स Lens को यहां पे रखा मैंने इस जगह पे, तो मैंने देखा ये जो ऑब्जेक्ट है इसकी इन्वर्टेड इमेज यहां पे दिखाई पड़ी, वो भी कैसी, real. What is this? This is image. ये देखिए, जब मैंने Lens को यहां पे रखा, बाई कन्वेक्स Lens को, मैंने देखा इस ऑब्जेक्ट की इन्वर्टेड इमेज यहां पे बनती हुई दिखाई पड़ी। अब मैंने इस Lens को थोड़ा आगे शिफ्ट किया, मैंने देखा जब Lens को हम यहां पे लाते हैं इस जगह पे, फिर से इस ऑब्जेक्ट की इस ऑब्जेक्ट की इमेज यहीं पे दिखाई पड़ी, इन्वर्टेड इमेज। ध्यान से देखो, प्रैक्टिकल करते समय हम लोग लैब में क्या करते हैं, हम लोग Lens को फिक्स कर देते हैं, ऑब्जेक्ट पिन और इमेज पिन को आगे पीछे करते हैं। यहां पे ऐसा नहीं है। यहां पे आपको क्या करना है, यहां पे आपको ऑप्टिकल बेंच पे ऑब्जेक्ट पिन और स्क्रीन, मतलब इमेज जहां बनेगी, दोनों को फिक्स कर देना है, आपको Lens को आगे पीछे करना है, राइट। तो मैंने बोला ना कि हमने ऑब्जेक्ट की पोजीशन और स्क्रीन की पोजीशन को फिक्स कर दिया। चलिए मान लेते हैं इनके बीच की डिस्टेंस आपकी ए है, मान लो इनके बीच की डिस्टेंस कितनी बेटा, ए है। अब सर मैंने क्या बोला आपसे, मैंने बोला भाई कि हमें एक Lens लेना है, बाई कन्वेक्स Lens. जब मैंने बाई कन्वेक्स Lens को यहां रखा, ये Lens की पहली पोजीशन लिखा गया एल वन। देखा मैंने इस ऑब्जेक्ट की इन्वर्टेड और रियल इमेज स्क्रीन पर बनती हुई दिखाई पड़ी।
उसके बाद मैंने क्या किया, उसके बाद इसी Lens को थोड़ा आगे शिफ्ट किया। जब देखा मैंने, जब Lens आपका यहां पहुंचा, Lens की दूसरी पोजीशन हो गई है। मैंने देखा इस ऑब्जेक्ट की इन्वर्टेड इमेज दोबारा आपकी यहीं पे बनती हुई दिखाई पड़ी। यस, तो Lens के दो पोजीशन के बीच की डिस्टेंस क्या लिखी गई, डी लिख दी गई। एक ही Lens से ध्यान रखिएगा, जब वो L1 पे था, L1 पोजीशन पे उसकी इन्वर्टेड इमेज दिखाई पड़ी स्क्रीन पे। जब उसी Lens को मैंने आगे किया L2 पोजीशन पे, स्क्रीन पे वापस इमेज दिखाई पड़ी सर। सो इन दोनों एक ही Lens के दो पोजीशन के बीच की डिस्टेंस पाई गई कितनी बोलो, डी। अब न्यूटन साहब ने फॉर्मूला दिया, नाम लिखा गया न्यूटन्स डिस्प्लेसमेंट फॉर्मूला। सर ने लिखा F equals to A square minus D square divide by four A. Yes sir, F equals to A square minus D square divide by four A. Sir what is A? Object और स्क्रीन के बीच की फिक्स डिस्टेंस, क्योंकि उन्होंने ऑप्टिकल बेंच पे अपनी पोजीशन को चेंज नहीं किया। एंड व्हाट इज डी? एक ही Lens के दो पोजीशन के बीच की डिस्टेंस को क्या लिखा गया, डी। पुट कर देंगे, आपको यहां से इसकी फोकल लेंथ निकल जाएगी। सो न्यूटन्स डिस्प्लेसमेंट फार्मूला। खासियत, हम Lens को आगे पीछे करेंगे, object pin, image pin, image pin की जगह पर स्क्रीन है, उसकी पोजीशन को चेंज नहीं करेंगे। करेक्ट है? अब सुनिए, इससे बेस्ड एक क्वेश्चन है, मैं आपको करवाता हूं सर। देखिएगा सर, ये क्वेश्चन एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, तो थोड़ा ध्यान से इसको देखिएगा सर। क्या है एनसीईआरटी का क्वेश्चन बेटा जी? कहा गया ऑप्टिकल बेंच है, बोला गया ऑप्टिकल बेंच है बेटा। ऑप्टिकल बेंच पे ऑब्जेक्ट पिन 10 सेंटीमीटर मार्क पे रखा गया। ये लो, this is optical bench. Yes sir, ये देखिए, this is optical bench, 10 centimetre mark पे, ये देखो यहां लिखा गया 10 सेंटीमीटर मार्क पर आपका ऑब्जेक्ट रखा गया और एग्जैक्टली 90 सेंटीमीटर मार्क पे स्क्रीन रख दिया गया। ये लो, 90 सेंटीमीटर मार्क पे क्या रखा गया, स्क्रीन रख दिया गया। तो बेटा जी इन दोनों के बीच की डिस्टेंस को क्या कहोगे बोलो, ए। कितना बोलो, 90 माइनस 10 दैट्स इक्वल्स टू निकल गया 80 सेंटीमीटर, राइट। अब इन्होंने कहा कि भाई हमने एक बाई कन्वेक्स Lens लिया। जब बाई कन्वेक्स Lens को मैंने यहां पे रखा, कहां पे, चलो 30 सेंटीमीटर की मार्क पे, तो मैंने देखा इस ऑब्जेक्ट की इन्वर्टेड इमेज यहां पे बनाई बनती हुई दिखाई पड़ी। यस, इस ऑब्जेक्ट की इन्वर्टेड इमेज यहां पे बनती हुई दिखाई पड़ी। उसके बाद जब मैंने Lens को आगे शिफ्ट किया, जब ये Lens सर आपका पहुंच गया मान लो 60 सेंटीमीटर पे, राइट, तो देखा गया फिर से इस ऑब्जेक्ट की इन्वर्टेड इमेज आपको यहां पे बनती हुई दिखाई पड़ी, राइट। तो ऑफकोर्स इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस हो गई डी, वो आ गया 30 सेंटीमीटर। यस, 60 माइनस 30। पूछा क्या बताइए ये जो Lens है उसकी फोकल लेंथ क्या होगी? सिंपल सर, फॉर्मूला होता है F equals to A square minus D square divide by four A. लो बेटा, एक जगह लिखेंगे 80, सर डी की जगह लिखेंगे 30 का square divided four A four into eighty, right. Simplify this and get your answer in centimetre, right. तो ध्यान रखें, ऑप्टिकल बेंच पे अगर ऑब्जेक्ट पिन और इमेज पिन या इमेज पिन की जगह पे स्क्रीन की पोजीशन को फिक्स कर दिया जाए और Lens को आगे पीछे किया जाए और फोकल लेंथ निकालना हो तो उसके लिए इस्तेमाल करते हैं Newton's displacement formula for a lens. एक क्वेश्चन था, मैंने डिस्कस किया। आगे सर थोड़ा ध्यान से देखिएगा सर, नेक्स्ट क्वेश्चन है। चलिए सर, हमारे पास एक बाई कन्वेक्स Lens है, this is biconvex lens, सुनेगा, this is biconvex lens. मैंने क्या किया, यहां पर एक ऑब्जेक्ट रखा ए बी, जो इसके ऑप्टिकल सेंटर से समथिंग डिस्टेंस अवे है। मैंने देखा इसकी रियल इमेज यहां बनी सर, चलिए sir B dash and A dash, और बेटा ये इसको कहेंगे फोकस, क्या कहेंगे? फोकस। मान लेते हैं इसकी फोकल लेंथ कितनी बोलो, एफ है। किसी भी Lens में हमेशा ऑब्जेक्ट और इमेज की पोजीशन ऑप्टिकल सेंटर से ली जाती है, लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है। यहां पर मैंने कहा भाई हमने जो ऑप्टिकल जो ऑब्जेक्ट है उसकी फोकस से डिस्टेंस x1 है और जो इमेज बनी उसकी फोकस से डिस्टेंस कितनी बोलो, x2 है। यस, हमारे इस क्वेश्चन में distance of object from the focus is x1 and distance of image from the focus is f2. So how can we calculate focal length? तो न्यूटन साहब ने फार्मूला दिया, उन्होंने कहा F should be equals to x1 into x2. F should be equals to x1 into x2. Ji, x1 the distance of object from the focus and x2 the distance of image from the focus. आप यहां पुट कर देंगे सर, इस Lens की फोकल लेंथ निकल जाएगी। तो ये दो तीन फार्मूले हैं जिन्हें अगर आप इस तरह से याद रखें तो आपके लिए बेहतर होगा, एमसीक्यू के लिए बहुत बढ़िया है। आप पुट करेंगे और आपका आंसर यहां से निकल जाएगा। अब आते हैं सर, सर लेंसेज के बारे में कुछ बातें हैं सर, सुनिएगा सर। सर अगर आपका Lens थिक है, अगर आपका Lens थिक है, सुनिए, we have a thick lens, not thin, thick lens. तो बोला गया कि अगर थिक Lens है तो मैंने आपको पढ़ाया था कि Lens छोटे छोटे प्रिज्मों से मिलकर बना होता है और प्रिज्म में क्या होता है, डिस्पर्शन होता है। ओके, अगर आपने Lens थिक लिया तो प्रिज्मों की संख्या बढ़ जाएगी, जिससे डिस्पर्शन की प्रोबेबिलिटी बढ़ेगी सर। तो होगा क्या, होगा ये कि आप लोगे एक ऑब्जेक्ट, राइट, तो आपको एक ऑब्जेक्ट की एक से ज्यादा इमेज बनती दिखाई पड़ेगी और हर इमेज का साइज अलग अलग होगा और हर इमेज का कलर अलग अलग होगा। तो फिर ये एबिलिटी हुई या इनएबिलिटी हुई sir? दस, yes, this is inability of a lens, क्योंकि हम चाहते हैं एक ऑब्जेक्ट तो इमेज भी क्या बने, एक ही बने, एक ऑब्जेक्ट इमेज भी कितना होना चाहिए, एक होना चाहिए। तो अगर आपने Lens थिक लिया, थिक, तो प्रिज्मों की संख्या ज्यादा इन्वॉल्व होने की वजह से, प्रिज्मों की संख्या ज्यादा इन्वॉल्व होने की वजह से क्या होगा बच्चों, Sir the number of images ज्यादा बनेगी, एक से ज्यादा, और हर इमेज अलग अलग साइज की होगी, अलग अलग कलर की होगी sir. This inability is called as chromatic aberration, या इसे एक्रोमेटिज्म भी कहते हैं, क्रोमेटिक एबरेशन या एक्रोमेटिज्म, राइट। तो इसको रिमूव करने का सबसे पहला तरीका यह होता है कि आप Lens को पतला ले लीजिए। तो पतला लेने से प्रिज्मों की संख्या क्या होगी, कम हो जाएगी, और अगर कम हो गई तो इस पर्टिकुलर इनएबिलिटी की प्रोबेबिलिटी भी क्या होगी, कम हो जाएगी। पहली चीज। एंड दूसरी चीज जिसका इस्तेमाल करके आप इसे रिमूव कर सकते हैं वो होता है ग्रुपिंग ऑफ Lens. जी, अगर आप Lens की ग्रुपिंग का इस्तेमाल करते हैं, अगर आप Lens ग्रुपिंग का इस्तेमाल कर लेते हैं तो ये इनएबिलिटी पूरी तरह से क्या होगी, खत्म हो जाएगी। तो व्हाट इज क्रोमेटिक एबरेशन या achromatism? It is inability of a thin lens, not thin lens, thick lens. It is inability of a thick lens with which अगर उसके सामने ऑब्जेक्ट रखा गया तो उसकी एक से ज्यादा साइज और एक से ज्यादा कलर की इमेजेस बनती हुई दिखाई पड़ेंगी sir. This inability is called as chromatic aberration या एक्रोमेटिज्म, राइट। इसको रिमूव करने का पहला तरीका आप पतला Lens का इस्तेमाल कीजिए या ग्रुपिंग ऑफ लेंसेज का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब छोटी सी बात, अगर Lens है तो छोटे छोटे प्रिज्मों से मिलकर बना होगा, और मैंने आपको पढ़ाया था प्रिज्म में एक पावर होती है, उसे कहते हैं डिस्पर्सिव पावर। तो Lens की भी डिस्पर्सिव पावर होती है, Lens की भी क्या होती है, डिस्पर्सिव पावर होती है। तो how can we calculate dispersive power of a lens, पहले ये आपको बताऊंगा, और फिर ग्रुपिंग का इस्तेमाल करके वो क्या कंडीशन है जिसके बिहाफ पर हम इस इनएबिलिटी को रिमूव कर सकते हैं, हम आज इन दोनों चीजों को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले how can we calculate dispersive power of a lens, right. चलिए देखते हैं। Omega, this is called as dispersive power of a lens. सबने पढ़ाया था ओमेगा का formula sir, mu v minus mu r divide by mu y minus one. Yes sir, मैंने प्रिज्म में पढ़ाया था mu v minus mu r divide by mu y minus one, this is dispersive power. अब सुनिए, आपको पढ़ाया गया था for a lens, for a lens one by f mu minus one and one over r one minus one over r two. Yes, हमें पढ़ाया गया था one by f equals to mu minus one, one over r one minus one over r two. आइए जरा बात को समझिए। अगर मैं लिखता हूं sir one over f v, तो मैं लिखूंगा म्यू वी माइनस वन और फिर लिखूंगा one over r one minus one over r two. What is mu v? Focal length for violet colour. अगर हम लिखते हैं सर एफ आर, तो लिखेंगे mu r minus one bracket में one over r one minus one over r two. और अगर लिखता हूं सर मैं वन ओवर एफ वाई, तो मैं लिखूंगा म्यू वाई माइनस वन और मैं लिखूंगा one over r one minus one over r two. लिख लिया?
अब बेटा मान लो इसको फर्स्ट मान लो बेटा जी, इसको मान लेंगे सेकंड, इसको क्या मान लेंगे थर्ड। आइए हमने लिखा फ्रॉम फर्स्ट माइनस सेकंड। लो बेटा हमने पहले में से दूसरे को क्या किया, माइनस किया। ये लो बेटा हम लिखेंगे one over F V minus one over F R. इन दोनों में से ये वाला पोर्शन कॉमन निकल सकता है, तो बचेगा क्या, ये देखिए बचेगा mu V minus one minus mu R plus one bracket में one over R one minus one over R two. जी हमने क्या किया, हमने इन दोनों को माइनस किया, इतना कॉमन निकाला और सॉल्व कर लिया। बेटा ध्यान से देखो, यहां से वन से वन कैंसिल हो जाएगा, बचे बचेगा one over F V minus one over F R, लिखा गया mu V minus mu R, और आगे लिखा गया कितना बोलो, one over R one minus one over R two. चलो ये बन गया फोर्थ। अब हमें निकालना डिस्पर्सिव पावर, तो हम क्या करेंगे भाई, हम करेंगे चौथे में थर्ड इक्वेशन से डिवाइड करेंगे। यस, फोर्थ इक्वेशन को थर्ड इक्वेशन से डिवाइड कर दीजिए। ये देखिए आप लिखेंगे one over F B minus one over F R L H S, और यहां लिखा गया वन ओवर एफ वाई। बेटा यहां देखिए सर लिखा गया mu V minus mu R, और यहां लिखा गया one over R one minus one over R two, divide by हम लिखेंगे म्यू वाई माइनस वन, लिखा गया one over R one minus one over R two. Yes sir, इसे ध्यान से देखो बेटा, ये कैंसिल हो गया पूरा, राइट सर। इसको ऊपर ले आइए तो बनेगा एफ वाई, सर लिखेंगे one over F V minus one over F R. क्या बचा, अब बच गया mu V minus mu R divide by लिखेंगे म्यू वाई माइनस वन। आपको पता है ये वैल्यू किसके बराबर है बेटा, ये वैल्यू डिस्पर्सिव पावर के बराबर है। That's why this is also called as dispersive power of a lens. So we can say dispersive power of a lens. अगर आपको निकालना Lens के लिए तो आपने क्या लिखा पढ़ो, आपने लिखा है एफ वाई, सर लिखा गया वन ओवर एफ वी माइनस कितना हो गया one over F R. Yes sir, what is this, F B focal length for violet colour, F R focal length for red colour and F Y focal length of yellow colour. Put कर देंगे, उस Lens का डिस्पर्सिव पावर निकल जाएगा। तो एक टॉपिक था how can we calculate dispersive power of a lens, वो मैंने आपको क्लियर किया। अब हमारा मेन टॉपिक क्या था, मेन टॉपिक यह था कि अगर क्रोमेटिक एबरेशन या एक्रोमेटिज्म जैसे इनएबिलिटी को रिमूव करना है तो ग्रुपिंग ऑफ लेंसेज के लिए ऐसी क्या कंडीशंस होगी जिससे हम इस इनएबिलिटी को खत्म कर सकते हैं। आइए मैंने बोला चलो भाई सपोज करो एक Lens आपने ये लिया, एक Lens आपने ये लिया, राइट। संभाल लेते हैं इसकी डिस्पर्सिव पावर ओमेगा वन है, इसकी डिस्पर्सिव पावर ओमेगा टू है, इसकी फोकल लेंथ एफ वन है, इसकी फोकल लेंथ एफ टू है।
अगर आप चाहते हो कि क्रोमेटिक एबरेशन या एक्रोमेटिज्म जैसी फिना, फिनोमिना जो इनएबिलिटी है वो खत्म हो जाए, तो उसके लिए कंडीशन है कि omega one by F one plus omega two by F two should be equals to zero. Yes sir, omega one omega two dispersive power of lens and F one F two corresponding focal length है इन दोनों Lens की। अगर omega one by F one plus omega two by F two equals to zero हो गया तो समझ लीजिए ये जो इनेबिलिटी है ना वो खत्म हो जाएगी। आप ऐसे भी लिख सकते हो, लो omega one by F one equals to minus omega two by F two. अगर लिखते हैं आप omega one by omega two, omega one by omega two, yes sir omega two, तो आप लिखेंगे एफ वन बाई कितना हो गया एफ टू। या तो एमसीक्यू में ऑप्शन ये होता है या तो एमसीक्यू में ऑप्शन ये होता है। यस, तो हम ग्रुपिंग का इस्तेमाल करके भी सर इस इनएबिलिटी को रिमूव कर सकते हैं, राइट। तो मैंने एक टॉपिक कंप्लीट किया, दो topic, how can we calculate the dispersive power of a lens in terms of its focal length, and number two, how can we remove inability chromatic aberration या फिर एक्रोमेटिज्म को रिमूव करने के लिए ग्रुपिंग ऑफ Lens का इस्तेमाल करेंगे तो कंडीशन क्या होगी, मैंने आपको यहां पर समझाया, राइट। चलिए अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं सर। Lens के भीतर, Lens के भीतर कुछ बातें और भी होती हैं, वो आपको समझना है सर। जैसे सपोज कीजिए कि हमारे पास एक Lens है, दिस वन, करेक्ट सर। यहां पर एक ऑब्जेक्ट रखा गया ए बी और इसकी फोकल लेंथ है 10 सेंटीमीटर, राइट। कितना भैया, 10 सेंटीमीटर है। सपोज करो इसका ऑप्टिकल सेंटर लिखा गया ओ वन, सर यहां से सर 30 सेंटीमीटर की दूरी पर एक ऑब्जेक्ट रखा गया। सर अगला Lens है दिस वन, इसकी फोकल लेंथ है 10 सेंटीमीटर नेगेटिव और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस है 5 सेंटीमीटर, राइट। चलिए तीसरा Lens है, उसकी फोकल लेंथ है 30 सेंटीमीटर और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस है 10 सेंटीमीटर, 10, हाँ चलो कोई बात नहीं, 10 सेंटीमीटर है। अब आइए सर, पूछा गया इस ऑब्जेक्ट की फाइनल इमेज कहां बनेगी, ये आपका O2 है और इसको अगर मिला दोगे तो ये आपका कितना बेटा बोलो O3 है, बल्कि आप इसे 15 सेंटीमीटर ले लो। चलो ये 15 सेंटीमीटर है, 10 नहीं है, करेक्ट। तो how can we calculate the final position of image from point B? सबसे पहले मैंने बात किया sir for F1, which lens, this lens. Sir formula होता है 1 by F one by V minus one by U. चलो एफ लिखोगे 10 सेंटीमीटर पॉजिटिव, वी वन लिखेंगे जो हमें चाहिए, यू की जगह लिखोगे माइनस थर्टी। सुनिए इसकी फोकल लेंथ प्लस से प्लस लिखेंगे, इसकी इमेज कहां बनी वी वन, उसे हमें निकालना है, इसलिए उसका कन्वेंशन पुट नहीं करेंगे। और यू कितना हो गया माइनस थर्टी। सर लिखा गया one by ten minus one by thirty equals to one by V one. कैसे? नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव विधा के नेगेटिव हो जाएगा आपका। सुनिए बेटा, इसका लिया गया एलसीएम दिस, तो लिखा गया थ्री माइनस वन, सर लिखा गया वन ओवर वी वन। बेटा ध्यान से देखो तो जो वी वन निकला वो निकला फिफ्टीन सेंटीमीटर पॉजिटिव। ये लो क्या निकल गया फिफ्टीन सेंटीमीटर पॉजिटिव। पॉजिटिव मतलब इधर, करेक्ट। अब सुनना, मतलब हमारे पास जो ये Lens था जिसका ऑप्टिकल सेंटर ओ वन था, सब वहां से पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर इमेज बना। लो भाई बी डैश और ए डैश, सर यहां से फिफ्टीन सेंटीमीटर की दूरी पर। नेचुरल है, इस Lens के लिए ये इमेज कैसा होगा, रियल होगा, क्योंकि पॉजिटिव एरिया में बन रहा है। लेकिन आपने ध्यान से देखा नहीं बेटा जी सर, यहां से ठीक पांच सेंटीमीटर की दूरी पर हमारे पास एक कनकेव Lens, प्लेनो कनकेव Lens है, इसका एक हिस्सा प्लेन है। सर इसकी फोकल लेंथ दी गई बेटा F two equals to minus ten centimetre. अब सुनना, ये जो डिस्टेंस है यहां से यहां तक का पांच सेंटीमीटर है, तो फिर यहां से यहां तक की डिस्टेंस कितनी होगी बेटा बोलो, टेन सेंटीमीटर। क्यों? क्योंकि पूरा कितना था पंद्रह, अगर ये पांच हो गया तो ये कितना होगा बेटा आपका टेन सेंटीमीटर होगा। इसका मतलब अगर मैं इस Lens की बात करूं, ध्यान से देखेगा सर, यस सर, इसका ऑप्टिकल सेंटर ओ है और आपका ऑब्जेक्ट यहां बनता दिख रहा है sir B dash and A dash. Sir यहां से कितनी दूरी पर बेटा, टेन सेंटीमीटर की दूरी पर। ये लो, अब जो इस Lens को देख रहे हो बेटा ना, इस Lens के लिए ये जो प्राइमरी इमेज बना वो ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करेगा। इस Lens के लिए जो प्राइमरी इमेज बना बी डैश ए डैश वो क्या ट्रीट करेगा, ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करेगा। तो ठीक है, इसके लिए फोकल लेंथ का formula one by F, one by V and one by U. One by F, F की जगह लिखोगे माइनस टेन, वी की जगह लिखेंगे वी टू, यू की जगह लिखेंगे प्लस टेन। यस सर, क्योंकि इधर वाला एरिया पॉजिटिव, इसके अपोजिट क्या होता है, नेगेटिव होता है। सर ये देखो ध्यान से, sir minus one by ten plus one by ten equals to one और वी टू, तो जो वी टू निकल गया बेटा इंफिनिटी। यस सर, मतलब अब यहां से जो इमेज बनेगी वहां क्या बन क्या बन जाएगी आपकी इंफिनिटी। एक बात सुनिए, सबसे पहले इस Lens के लिए ये ऑब्जेक्ट है, इसकी इमेज पोजीशन पाई गई पंद्रह सेंटीमीटर की दूरी पर इधर, लेकिन देखा गया इस Lens के ऑप्टिकल सेंटर से फाइव सेंटीमीटर की दूरी पर दूसरा Lens आ गया। अब इस Lens से इस ऑब्जेक्ट तक की डिस्टेंस बन जाएगी दस सेंटीमीटर, क्योंकि पंद्रह में से फाइव माइनस कर दीजिए, दस हो गया। अब जो ये जो इमेज बनी वो इसके लिए ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करेगी, मैंने ट्रीट किया और फाइनल इमेज कहां निकाला, इनफाइनाइट। अब बचा ये तीसरा वाला, किसकी बेटा, एफ थ्री। तो भाई इतने हिस्से को मिटा देता हूं मैं, इतना सा, ये देखिए, और मैं आपको यहां समझाता हूं सर। चलो भाई अब बात करेंगे हम एफ थ्री के लिए सर। फॉर एफ थ्री, ये लो एफ थ्री।
इसके लिए भाई सर फार्मूला होता है one by F equals to one by V minus one by U. F three sir लिखेंगे थर्टी सेंटीमीटर, आपको वी थ्री चाहिए, यू क्या लिखोगे? इनफाइनाइट। वाई इनफाइनाइट? क्योंकि इस Lens के लिए देखो ध्यान से, इसके थ्रू जो फाइनल इमेज इमेज बना वो कहां बना? इनफाइनाइट। इसके थ्रू जो फाइनल इमेज बना वो कहां बना? इनफाइनाइट। तो इनफाइनाइट पर जो इमेज बना वो इस Lens के लिए ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करेगा। यस, दैट्स व्हाई डिस्टेंस कितना हो गया? इनफाइनाइट। वी थ्री क्या निकला? थर्टी सेंटीमीटर, वो भी कैसा बोलो? Positive. Thirty centimetre positive. Positive मतलब कहां बना? इधर। मतलब ये कह सकते हैं इस ऑब्जेक्ट की फाइनल इमेज ओ थ्री से थर्टी सेंटीमीटर की दूरी पर बनेगा। थर्टी सेंटीमीटर फ्रॉम ओ थ्री। चलो तीस ये हो गया और पंद्रह ये हो गया, कितना हो गया बोलो? फोर्टी फाइव और फाइव कितना हो गया बोलिए? Forty five and five fifty and plus कितना हो गया? थर्टी, एटी। हम ये भी कह सकते हैं यहां से अस्सी सेंटीमीटर की दूरी पर, एटी सेंटीमीटर की दूरी पर टुवर्ड्स राइट फाइनल इमेज बनेगा, या फाइनल इमेज ओ थ्री से थर्टी सेंटीमीटर की दूरी पर टुवर्ड्स राइट बनेगा। मतलब इस तरह से अगर लेंसेज की संख्या दो से ज्यादा हो तो हम फाइनल पोजीशन ऑफ इमेज कैसे निकालते हैं, इस तरह से हम निकाल सकते हैं। कुल मिला के बेसिक फार्मूला क्या है भैया? One by F equals to one by V minus one by U. आइए एक क्वेश्चन और भी करते हैं सर, ये देखिए सुनिएगा सर, हमारे पास एक Lens ये है और ध्यान से सुनना भाई, ये दूसरा Lens ये है। We have two lenses, correct जी। चले, इसका ऑप्टिकल सेंटर है ओ वन, इसका ऑप्टिकल सेंटर है ओ टू। सर इनके बीच की जो डिस्टेंस है वो लिखा गया थर्टी सेंटीमीटर। सर इसकी फोकल लेंथ ट्वेंटी सेंटीमीटर और इसकी फोकल लेंथ सर टेन सेंटीमीटर। ध्यान से सुनो, इसकी फोकल लेंथ ट्वेंटी सेंटीमीटर, इसकी focal length ten centimetre. Sir rays infinite से आ रही है सर, इस पर इंसिडेंट हुई सर, कहां से? इनफाइनाइट, मतलब हमारा ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे है। पता यह करना है जो फाइनल इमेज बनेगी वो ऑप्टिकल सेंटर O2 से कितनी दूरी पर बनेगी, राइट। आपको याद है मैंने पढ़ाया था कि अगर बाई कन्वेक्स Lens में अगर रे इनफाइनाइट से आती है तो कहां मीट करती है? फोकस पर, मतलब उसकी इमेज कहां बनती है? फोकस पर बनती है। और मैंने आपको सिखाया था कि अगर आपने इस Lens के फोकस पर ही ऑब्जेक्ट को रख दिया तो रे कहां बनेगी सर? इनफाइनाइट पैरेलल हो जाएगी सर, इमेज कहां बनेगी? इनफाइनाइट। याद है ना, biconvex lens sir, infinite to focus, focus to infinite. इसका मतलब अगर ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे है, इमेज कहां बनेगी? फोकस पे है। अगर आपने ऑब्जेक्ट को फोकस पर रख दिया, इमेज कहां बनेगी? इनफाइनाइट पे। वही चीज यहां पर है, ध्यान से सुनना सर। ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पर है, बिल्कुल सर, तो इस Lens की प्राइमरी इमेज कहां बनेगी? फोकस पर। ये देखिए, इसके फोकस पर प्राइमरी इमेज आपने बना दिया। मान लो लिख दिया मैंने बी डैश ए डैश, कितनी दूरी पे भाई? 20 सेंटीमीटर की दूरी पे बना दिया। क्यों? क्योंकि इसकी फोकल लेंथ 20 सेंटीमीटर है। सुनिएगा ध्यान से, ऑब्जेक्ट कहां से आ रहा है? इनफाइनाइट। इमेज कहां बनेगी? फोकस, मतलब इसके फोकस मतलब 20 सेंटीमीटर की दूरी पर बन गया। आप ध्यान से देखो, इन दोनों के बीच की टोटल डिस्टेंस कितनी बेटा बोलो? 30 सेंटीमीटर। तो बेटा अगर ये डिस्टेंस 20 सेंटीमीटर हुआ तो फिर ये कितना होगा? 10 सेंटीमीटर, क्योंकि 20 प्लस 10 कितना हो जाएगा? 30। आपने ध्यान से देखा नहीं? अब ये 10 सेंटीमीटर इसकी फोकल लेंथ है जी। अब ये 10 सेंटीमीटर इसकी क्या है? फोकल लेंथ है। तो फिर तो प्रॉब्लम खड़ी हो गई सर। सिंपल, इनफाइनाइट से क्या हो गया? फोकस। अब जो ये इमेज बना वो इस Lens के फोकस पे आ गया, किसके? F2 वाले पे। तो बेटा होगा क्या? फिर इसकी इमेज कहां बनेगी? इनफाइनाइट। सुनिए ध्यान से, इनफाइनाइट से आती है, इसकी इमेज बनती है फोकस पर, इसके 20 सेंटीमीटर की दूरी पर। टोटल डिस्टेंस कितना बोलो? 30 है, तो फिर कितना हो गया? 10 हो गया। यस, अब जो ये 10 है वो इसकी फोकल लेंथ है, तो जो प्राइमरी इमेज बना वो इसके फोकस पे आ गया। और अगर कोई ऑब्जेक्ट किसी बाइकन्वेक्स Lens के फोकस पर आया तो इसकी इमेज कहां बनेगी? इनफाइनाइट पे बनेगी। कहां बनेगी? इनफाइनाइट। सो डिसाइडेड, इसकी जो फाइनल इमेज होगी वो O2 से इनफाइनाइट डिस्टेंस क्या होगी? अवे बनेगी। करेक्ट है। आइए मैं इसे रे डायग्राम के थ्रू आपको समझाता हूं सर, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। ये देखिए रे डायग्राम के थ्रू सर मैंने क्या किया, दिस इज बाइकन्वेक्स Lens पहला है बेटा, और ये है आपका दूसरा वाला, ये लो दूसरा ये वाला ये है, करेक्ट। से यहां लिख दिया गया O1, यहां पे क्या लिखा गया? O2, राइट। अब सुनना बेटा, ये देखिए सर, सर रे इनफाइनाइट से आती है, ऐसे लाया गया इनफाइनाइट से, जाके जहां मीट करता है बेटा ऐसे, ये लो यहां बना हमारा प्राइमरी इमेज। चलो लिखा गया B dash A dash, sir इसके फोकस पे बना एफ ओ, लिखा गया 20 सेंटीमीटर, नॉट एफ ओ, आप लिखेंगे एफ वन ट्वेंटी सेंटीमीटर। अब थोड़ा ध्यान से देखना बेटा, थोड़ा मैं इसको बड़ा बना देता हूं मैं, ये देखिए, हाँ जी सर, आइए सर, सर मैं थोड़ा सा इसको बड़ा बनाया ताकि डायग्राम आपको ठीक से समझाया जा सके। लो बच्चों, ये हो गया O2। अब क्या जो ये इमेज बनी ये इसके फोकस पे बना? बिल्कुल सर। कितना भैया? 10 सेंटीमीटर। क्यों? क्योंकि टोटल लेंथ कितनी बोलो? 30 सेंटीमीटर। 20 पे बन गया तो अगला कितना हो गया? 10 हो गया। अब ये वाला जो इमेज बना वो इसके लिए क्या करेगा? ऑब्जेक्ट की तरह ट्रीट करेगा। तो, तो भैया क्या होगा सर? रे आपकी यहां जाएगी और ऐसे जाएगी, राइट। क्या यहां पे कहीं मीट कर पाएंगी? नहीं। इसको पीछे की तरफ प्रोलॉन्ग करेंगे सर, जाके जहां मीट करेगी सर उसे क्या कहेंगे आप? इनफाइनाइट। लो भाई, ऑब्जेक्ट कहां पे? इनफाइनाइट। इमेज कहां बना? इनफाइनाइट। तो इनफाइनाइट टू इनफाइनाइट, राइट। सबसे आसान तरीका सुनिए इन दोनों के बीच की डिस्टेंस को लिखा गया डी, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस को क्या लिखा गया? डी। सुनना ध्यान से सर, अगर D should be equal to F O plus F E, ध्यान रखना दोनों Lens बाई कन्वेक्स होना चाहिए, ठीक है। दोनों Lens कैसे हैं? बाई कन्वेक्स Lens है, और इनके ऑप्टिकल सेंटर के बीच की डिस्टेंस अगर इनके फोकल लेंथ के सम के बराबर है तो ध्यान रखो ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे है ना, इमेज भी क्या बनेगी? Infinite. This adjustment is called as normal adjustment. इसका नाम क्या रखा गया? नॉर्मल एडजस्टमेंट। तो एक ट्रिक है, वो ट्रिक ये था कि भाई अगर दोनों लेंसेज की फोकल लेंथ का सम उनके ऑप्टिकल सेंटर के बीच के डिस्टेंस के बराबर हो गया और ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पे है तो इमेज भी कहां बनेगी? Infinite. This adjustment is called as normal adjustment, right. चलिए अब कुछ बातें और भी है सर, सुनिएगा। चलिए हमारे पास इस तरह से एक ग्लास स्लैब है, करेक्ट, लेकिन प्रॉब्लम है, ध्यान से सुनना। इस ग्लास स्लैब के अंदर हमने एक Lens बना रखा है ऐसे, इस तरह से। सर इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू वन है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू टू है, इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू थ्री है, अलग अलग है बेटा। सर आपको गिवन है बेटा म्यू वन सर लिखा गया one point six, mu two sir लिखा गया वन पॉइंट फाइव और लिखा गया mu three equals to one point four. और अगर आपको रेडियस ऑफ कर्वेचर लेना है तो R one equals to R two equals to R equals to ten, चलिए ट्वेंटी सेंटीमीटर कर लेते हैं। मतलब इनकी रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या है? सेम है, R one equals to R two equals to R twenty centimetre. पूछा गया बताइए इस सिस्टम का फोकल लेंथ क्या होगा? Yes, find focal length of the system. ये जो ग्लास स्लैब है जिसके अंदर अलग अलग material के रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, बताइए अगर ये Lens की तरह ट्रीट करे या ना करे, जो भी है, हमें इसकी फोकल लेंथ निकालनी है। कैसे निकालेंगे, बात को ध्यान से समझिएगा। सबसे पहला पहला पार्ट जी, सबसे पहला हम पढ़ेंगे पहला पार्ट, ये देखना ध्यान से। हमने बनाया ये वाला हिस्सा, ये देखना बेटा। एक्चुअल में आप इसे तीन हिस्सों में तोड़ सकते हो, एक हिस्सा ये बनेगा, एक बीच में बनेगा और आपका एक ये बनेगा। ये पार्ट वन है, ये पार्ट टू है, ये पार्ट आपका थ्री है। एक एक पार्ट को समझते हैं। पार्ट वन ले बेटा, इसको ऐसे मिला दीजिए, यहां लिखेंगे पी वन, यहां लिखेंगे पी टू। ध्यान से देखो, ये जो पी वन सरफेस है फ्लैट है, दैट्स वाई लिखा गया पी वन सी वन, जिसको लिखा गया आर वन नॉट डिफाइंड. क्यों? क्योंकि फ्लैट है। लेकिन ध्यान से देखो, जो पी टू सी टू होगा कहेंगे R two equals to R. ये लो सर, ये देखिए P two C two equals to R two equals to R, वो पॉजिटिव आएगा। काहे को पॉजिटिव आएगा भाई? क्योंकि एक्चुअल में ये पॉजिटिव एरिया में बना। देखो ध्यान से, इसको इधर मिला दोगे ये कहलाएगा नेगेटिव, इधर क्या कहलाएगा आपका पॉजिटिव कहलाएगा।
अब फॉर्मूला होता था one by F sir mu minus one, sir होता था one over R one minus one over R two. आइए इसको सॉल्व कर लेते हैं बेटा। मैंने लिखा one over F one mu one point six minus one, क्यों गिवन है। आर वन सर लिखा गया नॉट डिफाइंड जी, और आर टू जो लिखा गया प्लस आर टू। ध्यान सुनना, म्यू माइनस वन हो गया, और देखो आर वन तो डिफाइंड होगा नहीं, फ्लैट हो गया। यस सर, आर टू कितना बोलो, आर टू कैसा पॉजिटिव है, कितना प्लस ट्वेंटी सेंटीमीटर जी। तो इसको सॉल्व किया गया, लिखा गया जीरो पॉइंट सिक्स जी और माइनस वन बाई ट्वेंटी जी। रिवर्स कर दीजिए तो लिखा गया एफ वन, लिखा गया minus twenty divide by zero point six, तो लिखा गया minus two hundred by six, मतलब लिखा गया minus hundred by three centimetre. लो भाई, सबसे पहले मैंने ये निकाला भाई कि इसकी फोकल लेंथ क्या होगी। एक बार दोबारा समझ लीजिए सर, मैंने इतने हिस्से को लिया, यहां देखो इतने हिस्से को बाहर निकाला, मैंने देखा ये हिस्सा फ्लैट है, ये हिस्सा कर्व है। जो फ्लैट है उसका कर्वेचर डिफाइंड होगा नहीं, जो कर्व है इधर बना पॉजिटिव एरिया में, सो लिखा गया P two C two, of course R two कैसा हो गया, पॉजिटिव हो गया। फॉर्मूला होता है one by F mu minus one, one और R one minus one और आर टू। सर म्यू की जगह लिखा गया one point six minus one, R one की जगह पर नॉट डिफाइंड, आर टू की जगह पर प्लस ट्वेंटी। सॉल्व किया, हमारा आंसर ये आ गया। लो भाई, मैंने इतने हिस्से की फोकल लेंथ निकाली F one minus hundred by three, right. चलो अब हम काम करते हैं बेटा, अगले वाले का निकाल लेते हैं। चलो जी, अब मैंने क्या किया, अगले वाले का निकाला। लो सर, ये लो सेकंड वाला जी। क्या ये बाई कन्वेक्स Lens है? बिल्कुल। क्या इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर बराबर है? बिल्कुल। क्या इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 है? बिल्कुल सर। तो फिर तो focal length equals to radius of curvature, ये मैंने आपको Lens में पढ़ाया था जी। अगर Lens बाई कन्वेक्स Lens है, अगर Lens बाई कन्वेक्स Lens है, उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 है और वो इक्वी है, मतलब उसका रेडियस ऑफ कर्वेचर आपस से बराबर है, तो उसकी focal length radius of curvature के क्या होती है, बराबर होती है। मतलब बेटा जी जो F2 निकल गया वो 20 सेंटीमीटर पॉजिटिव निकल गया। लो सर, हमने ये भी निकाल लिया F2 से लिखा गया 20 सेंटीमीटर, वो कैसा हो गया, पॉजिटिव। अब आया तीसरा वाला सर, थर्ड पार्ट के बारे में थोड़ा ध्यान से देखना सर, ये थर्ड पार्ट है, राइट सर। यहां लिखा जाएगा P1, यहां पे लिखा जाएगा P2, नेचुरल है। से हिस्सा नेगेटिव होगा, ये हिस्सा कैसा होगा, पॉजिटिव। इसको ध्यान से देखो, अगर ये हिस्सा लिखा आपने P1, तो बेटा P1 C1 को लिखेंगे R1, सर लिखेंगे R, वो भी कैसा बोलो, नेगेटिव जी। और जो P2 C2 होगा बच्चे, लिखा गया R2, वो क्या लिखोगे, not defined. Yes sir, why not defined, क्योंकि वो फ्लैट है। आइए अगर इसकी फोकल लेंथ निकालते हैं वन और एफ थ्री, सर लिखा गया mu three minus one, one over R one जी। आर वन के लिखा गया माइनस आर और आर टू के लिखा गया नॉट डिफाइंड जी। आइए वन ओवर एफ थ्री, सर लिखा गया 1.4 माइनस वन और लिखा गया माइनस वन बाई ट्वेंटी। तो जो एफ थ्री निकाला गया बेटा minus twenty divide by zero point four. Yes sir, इसको सॉल्व करोगे तो माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर। लो सर, मैंने तीनों की फोकल लेंथ निकाल ली। अब हमें निकालना net focal length. Net focal length मैंने मान लिया एफ। हमने ग्रुपिंग का इस्तेमाल किया, लिखा मैंने वन और एफ वन, मैंने लिखा वन और एफ टू, मैंने लिखा वन और F three. Yes sir, one और एफ वन, वन और एफ टू, वन और एफ थ्री। आइए, हमने लिखा एफ वन की जगह पे कितना भैया आया था बोलो, हंड्रेड बाई थ्री, तो लिखा गया minus three by hundred. F two लिखा गया ट्वेंटी और लिखा गया माइनस वन बाई फिफ्टी। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं भाई। एलसीएम आ गया हंड्रेड। यस सर, यहां लिखा गया माइनस थ्री, यहां लिखा गया फाइव, यहां लिखा गया माइनस टू। सर ध्यान से देखो बेटा, ध्यान से जी। सर लिखा गया वन बाई एफ, सर आ गया five minus five divide by hundred, मतलब लिखा गया जीरो बाई हंड्रेड, तो लिखा गया एफ नॉट डिफाइंड। लो जी, नॉट डिफाइंड मतलब अब ये Lens की तरह ट्रीट ही नहीं करेगा, तो फिर कैसे ट्रीट करेगा भाई? Simple, treated as a glass slab या ट्रीटेड एज अ होमोजीनियस मीडियम। ये Lens की तरह बिहेव नहीं करेगा। अब एक छोटी सी ट्रिक है इस क्वेश्चन में, खासकर एमसीक्यू के लिए। क्या इनके तमाम कर्वेचर की रेडियस सेम है? बिल्कुल सेम है। और क्या बीच वाले का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आजू बाजू के मीन के बराबर है? बिल्कुल सर, ये देखो ये 1.5 है जो 1.6 एंड 1.4 के मीन के बराबर है। पहली शर्त इस क्वेश्चन में, इस टाइप के क्वेश्चन में, क्या कर्वेचर्स की वैल्यूज आपस में बराबर है? बिल्कुल बराबर है। क्या बीच वाले Lens की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आजू बाजू वाले रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के मीन के बराबर है? यस। अगर ऐसा है तो entire system is treated as a glass slab, not treated as a lens, it is just treated as a homogeneous medium. इस टाइप के क्वेश्चंस भी आते हैं, हम इनको ऐसे देख के भी कर सकते हैं, राइट। चलिए अगला समझाते हैं। नेक्स्ट, अब क्वेश्चन है, क्वेश्चन ये कहा गया हमारे पास दो लेंसेज हैं, वी हैव टू लेंसेज, जिनमें से एक की पावर प्लस फोर डी है एंड दूसरे की पावर माइनस टू डी है। सुनिए, एक की पावर लिखा गया प्लस फोर डी एंड दूसरे की पावर लिखी गई माइनस टू डी। ये लो, plus four D and minus two D, दोनों को आपस में कांटेक्ट में रख दिया गया। ऑफ कोर्स पॉजिटिव है तो बाई कन्वेक्स Lens होगा, और अगर नेगेटिव है बेटा, नेगेटिव वाला, तो बाई कनकेव Lens होगा। दोनों को आपस में इस तरह से चिपका के रख दिया गया, राइट। अब क्या कहा गया, सबसे पहले भैया इस ग्रुपिंग का पावर निकालो, आसान है। चलो भाई, पावर निकालने का formula P should be equal to P one plus P two. क्या लिखोगे? प्लस फोर डी और आगे क्या लिखोगे? माइनस टू डी। कट के कितना आ गया बेटा? प्लस टू डी, प्लस आ गया सर, ध्यान रखिए प्लस है तो बाई कन्वेक्स Lens होगा।
डिसाइड हो गया, इन दोनों को जोड़ करके एक Lens बनाइए। आइए हम इस Lens की नेट फोकल लेंथ निकाल लेते हैं। मानते हैं इसकी नेट फोकल लेंथ कितनी होगी बच्चे, एफ होगा। तो कैसे निकालोगे सर, ये लो, तो लिखा गया F equals to one by P, one by P two, sir लिखा गया जीरो पॉइंट फाइव मीटर, सौ से मल्टीप्लाई कर डालोगे कितना आ गया बोलो, फिफ्टी सेंटीमीटर। ये लो भाई, by focal length equals to one by power, power क्या लिखा आपने, टू लिखा हुआ है, सॉल्व कीजिए one by two point five metre आएगा, सेंटीमीटर में कर लीजिए सर, निकल गया आपका फिफ्टी सेंटीमीटर। तो पहला क्वेश्चन इसका ये, देखो क्वेश्चन ये था, we have two lenses of power plus four D and minus two D, both are kept in contact. Calculate पहला पार्ट था, calculate net power and net focal length of system, निकाल लिया आपने। अब अगला क्वेश्चन ये था कि if an object which is 75 centimeter away, if an object which is 75 centimeter away from the combination of lens, then find position and nature of image formed by grouping of the lens. मतलब ये जो ग्रुपिंग ऑफ Lens के थ्रू जो Lens बना, वहां से पिछहत्तर, 75 सेंटीमीटर की दूरी पर अगर एक ऑब्जेक्ट रख दिया जाए, बताइए उसकी इमेज की पोजीशन क्या होगी और उसके इमेज का बिहेवियर क्या होगा, राइट। आइए अब मैं आपको समझाता हूं सर। तो बेटा जी कुल मिला के बात ये समझ में आई, हमने इन दोनों को मिलाकर के एक Lens बनाया, बनाया बेटा, चलो जी वो Lens आपका ये बना, राइट। सब बोला यह गया यहां से 75 सेंटीमीटर की दूरी पर एक ऑब्जेक्ट रखा गया, 75 centimetre, right, this is called as U. और आपने इसकी फोकल लेंथ निकाली कितना बोलो, 50 सेंटीमीटर, राइट। अब मैं आपको एक कंसेप्ट क्या दिलवाता हूं सर। सर अगर बाई कन्वेक्स Lens में ऑब्जेक्ट डिस्टेंस एफ और टू एफ के बीच हो, ये लो भाई, यहां लिखो एफ, यहां लिखो टू एफ, एफ कितना 50 है, टू एफ कितना हो गया 100, तो 75 सेंटीमीटर बीच में आएगा कि नहीं आएगा? यस सर। कहा गया अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस एफ और टू एफ के बीच है, बिल्कुल ऐसा देखो 75 सेंटीमीटर, अगर ऑब्जेक्ट डिस्टेंस एफ और टू एफ के बीच है तो बनने वाली इमेज रियल होती है, इन्वर्टेड होती है और एनलार्ज होती है। रियल समझते हैं? यस सर। इधर बनेगी पॉजिटिव एरिया में, मतलब हमारी वी की वैल्यू पॉजिटिव आनी चाहिए और वी की वैल्यू यू से ज्यादा आना चाहिए, तभी कहेंगे क्या चीज आप एनलार्ज। आइए चेक करते हैं हम। सर फार्मूला होता है one by F one by V minus one by U. One by F, हमने एफ के लिए दिया सर कितना बोलो 50 सेंटीमीटर, हमें वी चाहिए भाई, और यू की जगह पे क्या लिखोगे माइनस सेवेंटी फाइव। यस सर, लिखा गया वन बाई फिफ्टी जी, ये हो गया इधर के minus one by seventy five equals to one by V. कैसे बेटा, ये पॉजिटिव हो जाएगा, देखो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, इधर आके क्या हो गया आपका नेगेटिव हो गया। आइए इसको सॉल्व करते हैं, इसका एलसीएम लेंगे 150। जी सर, यह लिखा गया 3 minus two and that's equals to one by V. So जो वी निकला वो निकला 150 सेंटीमीटर, वो भी कैसा निकला पॉजिटिव। ध्यान से देखो, भैया पहला तो वी यू से बड़ा है, यस सर, रखा 75 पे, बना कितना 150 पे। अगर वी यू से बड़ा है तो बनने वाली इमेज की लेंथ भी ऑब्जेक्ट की लेंथ से क्या होगी, बड़ी होगी। एंड पॉजिटिव आया है इसलिए कैसा होगा, रियल होगा। सो बनने वाली इमेज कैसी हुई, रियल हुई, इन्वर्टेड हुई और कैसी होगी, enlarged. So real, inverted and enlarged. Is it clear? चलिए अब कुछ बातें और भी हैं सर Lens के बारे में। सर देखिए, मैंने आपको Lens फॉर्मूला पढ़ाया था one by F equals to one by V minus one by U. फिर मैंने पढ़ाया आपको lens maker formula, one by F equals to one by V minus, sorry one by F equals to mu minus one, one over R one minus one over R two. उससे बहुत सारे क्वेश्चंस, ग्रुपिंग करवाया मैंने आपको सर। और उसके बाद एक्रोमेटिज्म ऑफ Lens पढ़ाया कि अगर हम पहली बात तो कि डिस्पर्सिव पावर ऑफ Lens कैसे निकालते हैं, और अगर Lens के अंदर एक्रोमेटिज्म या क्रोमेटिक एबरेशन जैसी इनेबिलिटी है तो उसे रिमूव कैसे करते हैं, वो मैंने आपको यहाँ पे समझाया, राइट है। अब कुछ बातें और भी हैं। चलिए सपोज करो हमारे पास एक Lens है, राइट, ध्यान से सुनना। अब मैंने क्या किया, इस Lens को दो पार्ट्स में काट दिया, ये पार्ट वन है, ये पार्ट टू। फिर से सुनिए, ये जो Lens है इसकी फोकल लेंथ एफ है। अब लिखा गया नाउ, इसे दो पार्ट्स में काट दिया गया। ये लो भाई, ये हो गया पहला पार्ट और ये हो गया आपका दूसरा पार्ट, पार्ट वन पार्ट टू। मैंने आपको पढ़ाया था अगर Lens को इस तरह से काट दिया जाए तो कटे हुए हर हिस्से की फोकल लेंथ में कोई चेंज नहीं होता है। इसका मतलब यहां जो एफ वन होगा वो एफ होगा, यहां जो एफ टू होगा वो भी कितना होगा, एफ ही होगा। कोई फर्क पड़ा? नहीं फर्क पड़ा। नाउ अब सुनिए, अगर मैं इन दोनों को पहली बार ऐसे जोड़ूं और दूसरी बार ऐसे जोड़ूं, ये देखो ध्यान से, ये पहला पार्ट, ये दूसरा पार्ट। सर ये पहला पार्ट, ये आपका दूसरा पार्ट, इसकी नेट फोकल लेंथ मान ली गई एफ वन और इसकी नेट फोकल लेंथ मान ली गई एफ टू। आपसे पूछा गया बताइए एफ वन कितना होगा, बताइए एफ टू कितना होगा, कैपिटल F one capital F two. आइए सिंपल सर, लिखा गया one over F one, sir one by F one by F, क्यों? फोकल लेंथ चेंज तो हुआ नहीं सर, ग्रुपिंग की बात कर रहे हैं सर, तो लिखा गया वन ओवर एफ वन, लिखा गया two by F. Sir solve करेंगे, निकला गया एफ बाई टू, ये लो, राइट। लेकिन जब बात यहां पे आई, सुनेगा सर, सर लिखा गया one by F two, sir लिखा गया वन बाई एफ और आगे लिखा गया माइनस एफ। काहे को भाई? क्योंकि उल्टा है। देखो this point is called is vertex, और आपने इस वर्टेक्स को क्या किया, उल्टा ले लिया, तो कन्वेंशंस क्या होंगे, उल्टे हो जाएंगे। ये देखिए सर, तो लिखा गया one by F two equals to zero, तो जो एफ टू निकला वो क्या निकल गया, नॉट डिफाइंड। यस सर, एक्चुअल में एक Lens बनेगा ही नहीं सर। क्यों नहीं बनेगा? मैं आपको बना के दिखा देता हूं सर। ये देखो, ऐसे बनाया आपने, ऐसे बनाया, इसको मिला के देखो, just treated as a glass slab. That's why ये Lens की तरह ट्रीट ही नहीं करेगा। इसका मतलब ये हुआ कि पहले वाले की फोकल लेंथ जो थी वो आपका एग्जैक्टली आधा हो गया, एफ बाई टू हो गया, लेकिन दूसरे के फोकल लेंथ पे कोई फर्क नहीं पड़ा। क्लियर? चलिए नेक्स्ट। हाँ सर, अब लेंसेज के बारे में सर बोला गया था, सुनेगा ध्यान से, कि हमारे पास एक कैमरा है, कैमरे का जो फ्रंट Lens होता है वो बाइकन्वेक्स Lens ही होता है। अब करना क्या है सुनिए, हमारे पास एक व्हाइट कलर का हॉर्स है, सफेद रंग का घोड़ा है। मैं उसे उसके उस, उस घोड़े को जेबरे के शक्ल में कन्वर्ट करना चाहता हूं सर। तो हमने दो तरीके अपनाए। पहला, मैंने घोड़े के बॉडी पर थोड़ा थोड़ा गैप दे करके ब्लैक रंग पेंट किया, घोड़े के बॉडी पर थोड़ा थोड़ा गैप दे करके ब्लैक स्ट्रिप बना दिया ताकि देखने पे वो जेबरा दिखाई पड़े। या दूसरा तरीका, हमने अपने कैमरे के Lens पर ही, सपोज करो ये कैमरे का Lens है, हमने ऐसे ब्लैक कलर की स्ट्रिप बना दी, थोड़ा थोड़ा गैप दे करके, इस तरह से, राइट। अब इन दोनों तरीकों से घोड़े की फोटो ली गई सर। पहला क्या था, आपने आपने घोड़े पर ही काले काले रंग का स्ट्रिप बनाया, थोड़ा थोड़ा गैप देकर के फोटो क्लिक किया, एंड दूसरी बार आपने घोड़े को छोड़ दिया एज इट इज, और आपने अपने Lens पर ही क्या किया, स्ट्रिप बनाई और फिर घोड़े की फोटो को खींचा। बताइए इन दोनों कंडीशन में किस कंडीशन में हमें घोड़े की फोटो लगभग जेबरा की फोटो की तरह नजर आएगी सर? ऑफ कोर्स पहले वाले में। किसमें? जिसमें आपने घोड़े पर ही ब्लैक कलर की स्ट्रिप बना दी। क्यों? क्योंकि एक्चुअल में ऑब्जेक्ट हमारे Lens से काफी दूर हो गया। सब बाइकन्वेक्स Lens में जैसे जैसे ऑब्जेक्ट आपके ऑप्टिकल सेंटर के पास आता जाता है, आपको पता है पहली बात तो इमेज का साइज बहुत छोटा होता जाता है और इमेज इनफाइनाइट की तरफ प्रोसीड करती चली जाती है, ब्लर इमेज मिलती है सर। इसका मतलब पहले वाले केस में ही जब हमने जेबरा पे क्या बनाया सर, स्ट्रिप बनाया, उस केस में हमें हॉर्स के हॉर्स पे जो हॉर्स पे आपने जो स्ट्रिप बनाया उसी केस में हमें जेबरा की फोटो नजर आएगी सर। पहले वाले दूसरे केस में जिसमें हमने Lens पे बना दिया उसमें ऑब्जेक्ट को बिल्कुल ऑप्टिकल सेंटर पे ले लिया। भाई ऑप्टिकल सेंटर पे ले लोगे तो यू की डिस्टेंस कितनी हो गई बोलो, कितनी हो गई सर? जीरो हो गई सर। मतलब फिर तो क्या होगा, पोजीशन ऑफ इमेज क्या होगी, इनफाइनाइट पे पहुंच जाएगी, हमें दिखाई ही नहीं पड़ेगी सर। दैट्स वाई पहला केस ठीक है सर। हम किसी ऑब्जेक्ट की फोटोग्राफ खींच रहे थे सर, अचानक हमारी Lens के ऊपर एक मक्खी आकर के बैठ जाती है।
तो क्या उस पर्टिकुलर इमेज में मक्खी की फोटो दिखाई पड़ेगी सर? नहीं, बिल्कुल दिखाई पड़ेगी। हाँ, उतना हिस्सा ब्लर कर जाएगा थोड़ा सा, क्योंकि एक्चुअली जो मॉस्क्यूटो है, जो हाउस, सॉरी, जो हाउस फ्लाई है, वो Lens पे आके बैठ गई सर, तो उस हाउस फ्लाई की ऑप्टिकल सेंटर से डिस्टेंस क्या है? जीरो है, इसलिए उसकी इमेज दिखाई नहीं पड़ेगी। हाँ, उतना हिस्सा क्या होगा, थोड़ा ब्लर हो जाएगा, उसकी इंटेंसिटी क्या होगी, कम हो जाएगी सर। तो all these are related to the property of lens. ठीक है, आज यहीं तक है, इसके बाद हम आगे आएंगे तो आपको आगे की बात पढ़ाएंगे। Thank you.